So welcome to another video. तो यहाँ पर आज का टॉपिक है टेरिडोफाइट्स, क्योंकि हमने ब्रायोफाइट्स ख़त्म किए हैं। आ, तो ये जो बेसिकली मैं ये जो हर दिन मैं एनसीईआरटी का कोई एनसीईआरटी के जो टॉपिक्स मैं उठा रहा हूँ और उनको मैं रीड आउट कर रहा हूँ, एनसीईआरटी की एक एक लाइन की मैं AXPLANATION दे रहा हूँ, क्योंकि एनसीईआरटी इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है नीट में कि आप बिलीव ही नहीं करोगे। जो 90%, 95% या 99% जो क्वेश्चंस आते हैं वो एनसीईआरटी से ही आते हैं, और एवरी लाइन जो एनसीईआरटी की है that is a golden line, ठीक है। सो ऑलवेज जब भी एनसीईआरटी पढ़ो तो एनसीईआरटी की एक एक लाइन को बड़े अच्छे से पढ़ो, आपको लाइन्स तक याद होनी चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट लाइन्स उठ, उठा के क्वेश्चंस बना देते हैं जो एनटीए जो कर रही है नीट एग्जाम। तो चलो चलते हैं, पढ़ते हैं टेरिडोफाइट्स। जो टेरिडोफाइट्स होते हैं, क्या लिख रही है NCERT? The pteridophytes include the horsetails and ferns. तो इसमें कौन आते हैं? देखो ये इंपॉर्टेंट, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। तो इसमें आते हैं हॉर्स टेल्स एंड फर्न्स। तो हॉर्स टेल्स एंड फर्न्स किसके मेंबर्स हैं हम? These are the, uh, groups of the pteridophytes. और ये जो टेरिडोफाइट्स होते हैं ये यूज होते हैं किसके लिए? They are used for medicinal purposes. तो बड़े, बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेडिसिनल पर्पस, दैट मीन्स ये इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी है इसकी, ठीक है। मेडिसिनल वैल्यू है टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स के जो, जो ये प्लांट्स है इनका मेडिसिनल वैल्यू है, they are used for medicinal purpose. और मेडिसिनल पर्पस में बेसिकली <clears throat> जो प्लांट्स यूज होते हैं, टेरिडोफाइट्स यूज होते हैं, किसके लिए यूज होते हैं? इनमें हम एंटी इन्फ्लेमेटरी होते हैं, दे आर एंटी इन्फ्लेमेटरी। तो जो सूजन होती है उसको कम करने के लिए ये लगते हैं, या एंटी कैंसर ये होते हैं, एंटी डायबिटिक प्रॉपर्टीज इनमें होती है। तो बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज इनमें होती है। तो these, these are use for the medicinal purposes. तो मेडिसिनल पर्पसेस में ये यूज होते हैं। तो यहाँ पर मैं ये होते हैं एंटीवायरल, इनमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज है, इनमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज होती है। और यहाँ पर हम खाली एक स-, हम स्पीशीज, अ, यहाँ पर एक नेम देंगे किसका, टेरिडोफाइट्स में, जिसका बहुत ही ज़्यादा क्या है, मेडिसिनल वैल्यू है। तो स्लेजिनीला, जो स्लेजिनीला है, तो स्लेजिनीला स्पीशीज जो टेरिडोफाइट्स में आती है, तो उसका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल किसमें है, इन द मेडिसिनल सेक्टर, ठीक है। मेडिसिन बनाने में <clears throat> बहुत ही ज़्यादा वो क्या है, अ, फायदेमंद।
तो ये स्लेजिनीला किस स्पीशीज, मतलब किस, किस में आती है, हमने, आ, हमने पढ़े हैं क्या इसमें अभी, आ, जो मैं आपको आगे बोलूँगा इसमें क्लब मॉसेज आएँगी, ठीक है। क्लब मॉसेज जो होती है उनको हम बेसिकली लाइकोफाइटा में आते हैं, जिनको हम लाइको, लाइकोफाइट्स कहते हैं। तो PTERIDOPHYTES में एक ग्रुप आता है दैट इज लाइकोफाइट्स। लाइकोफाइट्स में कौन आता है? सेलेजिनीला। तो सेलेजिनीला किस में आती है? लाइकोफाइटा, लाइकोफाइटा, ठीक है। लाइकोफाइटा क्या है? ग्रुप ऑफ PTERIDOPHYTES। तो उसके बाद हम चलते हैं, तो मेडिसिनल वैल्यू है इनका, plus they are also used as soil binders. तो इनका और एक यूज क्या है? They help in soil binding, soil binders, ये सॉइल को होल्ड रखते हैं, they hold the soil very compactly, ठीक है। तो that means they prevent the soil erosion, क्योंकि ये होल्ड करते हैं soil, they are soil binders, ये चिपका के रखते हैं सॉइल को, ठीक है। They are used frequently, they are also frequently grown as ornamentals. देखो एक और इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस और एक क्या है, they are used as ornamentals, that means they are used as ornamental plants. तो ऑर्नामेंटल प्लांट्स ये यूज हो जाते हैं, they are used as ornamental plants. तो ऑर्नामेंटल प्लांट्स में कौन यूज हो जाएगा? ऑर्नामेंटल प्लांट्स में, इसमें हम एग्जाम्पल भी यहाँ पर देंगे। ऑर्नामेंटल प्लांट्स जो होते हैं, जैसे कि हम फर्नस, मेनली जो फर्नस आती है पहले है ना, और स्टिल फर्नस PTERIDOPHYTES में इंक्लूड होते हैं। तो जो फर्नस हैं, ferns are used as ornamentals, ठीक है, they are grown for the ornamental purpose, तो सजावट के काम ये आते हैं। तो फर्नस में ऐसा क्या चीज़ होता है कि ये सजावट के काम आते हैं? It is because of their foliage, beautiful foliage. उनमें जो फॉइलेज होती है दैट मीन्स क्लस्टर। फॉइलेज किसको हम कहते हैं? फॉइलेज हम बेसिकली कहते हैं जो क्लस्टर होता है किनका, लीव्स का क्लस्टर, जो लीव्स का क्लस्टर होता है that is called as foliage. तो यहाँ पर मैं लिखूँगा लीव्स, लीव क्लस्टर, लीव्स का क्लस्टर जो होता है दैट इज कॉल्ड फॉइलेज। और फॉइलेज जो होता है, ब्यूटीफुल फॉइलेज किनकी होती है? फर्नस की, ठीक है। तो फर्नस में बहुत ही ब्यूटीफुल फॉइलेज होती है जिसके कारण ये यूज होते हैं एज ऑर्नामेंटल प्लांट्स, ठीक। तो ex, uh, evolutionary they are the first terrestrial plants to possess vascular tissue. Now this is an objective, another objective. They are the first terrestrial plants to possess vascular tissue. तो इनमें क्या है, ब्रायोफाइट्स में वास्कुलर टिश्यू नहीं था, बट इनमें क्या होता है, they possess the vascular tissue, xylem and phloem, ठीक है। और these are the first terrestrial, that means they are the first land plants. तो लैंड प्लांट्स है ये, फर्स्ट लैंड प्लांट्स कौन है?
On the basis of evolution. तो जब, अ, क्योंकि एवोल्यूशन कहाँ से स्टार्ट होगी, बेसिकली वाटर से ही लाइफ ऑरिजिनेट होगी, और जो भी प्लांट्स पहले बन गए फाइटोप्लैंक्टन्स और हम पहले पहले बन गए वो, तो वो का, वो क्या कहाँ थे, वो वाटर में थे, लेकिन ये फर्स्ट ट्रू लैंड प्लांट्स, ठीक है। तो जाइलम और फ्लोएम इनमें होता है, वास्कुलर, अ, टिश्यूज हैं ये। You shall study more about these tissues in the chapter 6। तो चैप्टर 6 में आप जब, अ, फिजियोलॉजी पढ़ोगे तो जाइलम और फ्लोएम के बारे में आप पढ़ोगे वहां पर। The pteridophytes are found in the cool damp shady. देखो हैबिटेट इनका क्या होता है, टेरिडोफाइट्स कहाँ पर पाए जाएंगे, they are found in the cool damp shady places. Shady places means they are not grown in those bright areas, they are grown in the shady places. तो इनको जो, अ, इनकी जो लाइट, अ, जो होते हैं, लाइट मतलब सनलाइट, ये ब्राइट सनलाइट में, अ, ज़्यादा ग्रो नहीं करते हैं as compare to, they love the shady places, ठीक है, they love the shady places. May flourish well in the sandy soil condition. तो जो सैंडी सॉइल है, सैंडी सॉइल जो होती है उन कंडीशन में ये ज़्यादा फ्लोरिश, फ्लोरिश मतलब ग्रो हो जाते हैं, क्लियर। तो you may recall the bryophytes, you may recall that in bryophytes the dominant phase in the life cycle is gametophytic plant body. तो हमने गैमेटोफाइटिक प्लांट बॉडी, हमने मॉसेस भी पढ़ा क्योंकि वो ब्रायोफाइट्स में आता है, हमने देखा कि उसमें गैमेटोफाइट क्या होता है, डोमिनेंट फेज होता है उसके लाइफ साइकिल में। अ, डोमिनेंट फेज कौन सा होता है, गैमेटोफाइटिक, अ, स्टेज। और गैमेटोफाइटिक स्टेज क्या होता है, it is a haploid stage, ठीक है। और गैमेटोफाइटिक स्टेज से क्या निकलते हैं, गैमेट्स बनते हैं बाय द माइटोसिस, ठीक है। और गैमेट्स भी क्या होते हैं, हैप्लॉइड, और गैमेटोफाइट भी क्या होता है, हैप्लॉइड प्लांट बॉडी होती है। तो ये किसमें था, गैमेटोफाइटिक स्टेज किसमें डोमिनेट होता है लाइफ साइकिल में, ब्रायोफाइट्स में। लेकिन टेरिडोफाइट्स में क्या है, however in the pteridophytes the main plant body is a sporophyte. जो मेन प्लांट बॉडी होती है क्या है, वेजिटेटिव बॉडी, उसको हम वेजिटेटिव बॉडी कहेंगे या स्पोरोफाइटिक बॉडी कहेंगे। तो जो मेन प्लांट बॉडी हो, होती है टेरिडोफाइट्स की वो क्या है, स्पोरोफाइटिक। और स्पोरोफाइटिक, अ, ये जो स्पोरोफाइट है ये क्या होता है, diploid, 2 N number of chromosomes, ठीक है। और उसके बाद ये डिफरेंशिएट होता, हो जाती है किसमें, यही स्पोरोफाइटिक बॉडी ये डिफरेंशिएट हुई होती है इनटू ट्रू रूट्स। तो देखो ट्रू रूट्स इनमें होते हैं, ठीक है। अभी जो हमने पढ़े थे ब्रायोफाइट्स उनमें क्या थे, राइजाइड्स, उनमें राइजाइड्स थे, बट इनमें ट्रू रूट्स होते हैं, ठीक है। तो टेरिडोफाइट्स में एक तो मेन डोमिनेंट फेज क्या है प्लांट बॉडी का, स्पोरोफाइट, और ये स्पोरोफाइट किसमें कन्वर्ट हुआ है, डिफरेंशिएट हुआ है, not converted, differentiated into true roots. तो इसमें ट्रू रूट्स प्रेजेंस होते हैं, stems and leaves plus stems और लीव्स भी होते हैं। फिगर 3.3, तो 3.3 की फिगर ये है। तो that means this is pteridophytes Selaginella, ये सेलेजिनेला है, तो इसमें ट्रू रूट्स हैं, स्टेम है, लीव्स हैं, ठीक है, ये रूट्स हैं। तो these have true root system.
स्टेम्स और लीव्स। तो उसके बाद क्या है, these organs possess well differentiated vascular tissue. तो लीव्स में, स्टेम में या रूट्स में, उनमें वेल डिफरेंशिएटेड वास्कुलर टिश्यूज होते हैं। The leaves in the pteridophytes are small, micro, microphyllous. देखो ये, ये, ये टर्म्स इंपॉर्टेंट है, माइक्रोफिलस। जो स्मॉल लीव्स होते हैं टेरिडोफाइट्स में, छोटे लीव्स होते हैं, और उन छोटे लीव्स को हम क्या कहेंगे, माइक्रोफाइलस, एज इन स्लेजिनीला और लार्ज माइक्रोफेलस एज इन फर्नस। तो फर्नस में क्या होते हैं, ferns have large leaves, and ferns में जब लार्ज लीव्स होते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, मैक्रोफेलस। तो हम कहेंगे ferns are macrophyllous. Macrophyllous means they have large leaves. While as Selaginella, Selaginella क्या है, Selaginella is microphyllous, that means इसमें क्या है, स्मॉल लीव्स होते हैं। The sporophytes, the sporophytes bear sporangia that are subtended by leaf-like appendages called sporophyllous. कहता है कि जो स्पोरोफाइट्स होते हैं, स्पोरोफाइट जो मेन प्लांट बॉडी होती है, स्पोरोफाइट्स में क्या प्रेजेंट होता है, इनमें प्रेजेंट होता है स्पोरेंजिया, ठीक है। और ये जो स्पोरेंजिया होता है, इस, इससे क्या हुआ, that are subtended by leaf like appendages. तो ये कवर्ड होते हैं बाय लीफ लाइक अपेंडेजेस जिनको हम स्पोरोफाइलस कहते हैं। तो वो लीव्स जो इस, अ, स्पोरेंजिया को कवर अप करते हैं, they are called as sporophyllous. In some cases sporophyllous may be distinct compact structure called strobili. लेकिन कभी कभार क्या हो जाता है, ये स्ट्रो-, ये जो स्पोरोफाइलस होते हैं, ये जो वो लीव्स होते हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स जो होते हैं, अ, जिनको हम, अ, स्पोरोफाइलस कहते हैं, वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स कभी कभार डिस्टिंक्ट होते हैं, सेपरेट होते हैं, कंपैक्ट होते हैं, और उस टाइम हम उनको क्या कहते हैं, स्ट्रॉबलाई और कोनस। तो स्ट्रॉबलाई और कोनस कब हम कहेंगे, जब ये स्पोरोफाइलस लीफ लाइक जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, जब वो क्या होंगे, डिस्टिंक्ट, डिस्टिंक्ट मीन्स एक सेपरेट, अलाहिदा, हाँ, तो उनको हम उस टाइम कहेंगे स्ट्रॉबलाई और कोन्स। तो जैसे कि ये स्ट्रॉबलाई और कोन्स किसमें पाए जाते हैं, सेलेजिनेला एंड इक्विसिटम। तो इक्विसिटम और सेलेजिनेला में ये स्ट्रॉबलाई और कोन्स पाए जाते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, और मतलब नीट पॉइंट, नीट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The sporangia produce spores by meiosis in spore mother cells. तो स्पोरेंजिया जो होता है, जो मैंने अभी कहा था कि जो स्पोरोफाइट्स होते हैं इसमें एक स्ट्रक्चर होता है दैट स्पोरेंजिया, और उसमें क्या होता है, that are subtended by leaf like appendage, that means that are covered by leaf like appendage, जिनको हम स्पोरोफाइलस कहते हैं। उसके बाद स्पोरोफाइलस कभी डिस्टिंक्ट भी होता है, सेपरेट हो सकता है, तो उस टाइम हम उसको कहते हैं स्ट्रॉबलाई और कून्स। और ये जो स्पोरेंजिया होता है, स्पोरेंजिया में, अ, स्पोरेंजिया प्रोड्यूस क्या करता है, स्पोर्स प्रोड्यूस करता है। कैसे, बाय मियोसिस और किनका मियोसिस होता है? स्पोर मदर सेल्स का मियोसिस होता है और स्पोर्स बन जाते हैं। तो स्पोर मदर सेल क्या है? इट इज डिप्लॉयड। और स्पोर्स क्या है? दे आर हैप्लॉयड, ठीक है। द स्पोर्स जर्मिनेट टू गिव, उसके बाद स्पोर्स क्या हो जाते हैं? जर्मिनेट हो जाते हैं और उसके बाद वो देते हैं किसको जन्म? Give rise to inconspicuous small but multicellular. Inconspicuous means immature but multicellular. Inconspicuous means immature but multicellular free living, multicellular free living photosynthetic thalloid gametophyte called prothallus. तो वहां पर क्या फॉर्मेशन होती है? प्रोथैलस की। फ्री लिविंग होता है वो, ठीक है, फ्री लिविंग होता है, मोस्टली फोटोसिंथेटिक होता है। थैलॉइड बॉडी मीन्स अभी उसमें वो डिस्टिंक्शन नहीं हुआ होता है, इमैच्योर है ये, अभी वो डिस्टिंक्शन रूट लीव्स ऐसे नहीं होता है। थैलॉइड गैमेटोफाइट आ जाता है तो उसको हम कहते हैं प्रोथैलस। तो अभी इस वीडियो में हम इतना ही जान पाए, जानेंगे, उसके बाद जो इसके आगे है तो वो नेक्स्ट वीडियो में हो जाएगा।